नमस्कार, आज हम शुरू करने जा रहे हैं Haryana GK. Haryana GK में जो क्वेश्चन आज आपके पास करवाए जा रहे हैं वो आपके जितने भी आपके एचएससी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम होते हैं उन सब में आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और ये आपके इतने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं जो आपके, आप कोई भी एग्ज़ाम उठा के देख लेना एचएससी का, आपको उनमें ये क्वेश्चन ज़रूर मिलेंगे। और इतने क्विक रीज़न जो है क्वेश्चंस की आपको एक वीडियो में, जो आपकी वीडियो ट्वेंटी मिनट्स की होती है, उसमें आपको फोर्टी क्वेश्चन का रैपिड फायर मिलता है। इतनी क्विक रीज़न आपकी वीडियो में करवाई जाती है। तो वीडियो को आप लास्ट तक ज़रूर देखिएगा और वीडियो शुरू करने से पहले वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। शुरू करते हैं क्वेश्चन फर्स्ट से। जलालुद्दीन खिलजी दिल्ली का सुल्तान बनने से पूर्व कहाँ का जो है मुक्ति रह चुका था? तो यहाँ पर आपका <clears throat> ऑप्शन ए है रेवाड़ी, ऑप्शन बी है हांसी, ऑप्शन सी है कैथल, ऑप्शन डी है हिसार। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी जो है कैथल का जो है वो मुक्ति रह चुका था। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, हरियाणा के किस नगर में इब्राहिम लोदी का गुंबद स्थित है? ऑप्शन ए है गुड़गांव, ऑप्शन बी है पानीपत, ऑप्शन सी है फरीदाबाद, ऑप्शन डी है रोहतक। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाता है जो इब्राहिम लोदी था उसका जो गुंबद है आपका वो पानीपत में स्थित है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा राज्य में प्रत्येक गांव में बिजली किस वर्ष पहुंचाई गई? ऑप्शन ए है 1966 ईस्वी में, ऑप्शन बी है 1970 में, ऑप्शन सी है 1972 में, ऑप्शन सी है 1976 में। यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाता है आपके पास 1970, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी नदी हरियाणा की प्रमुख नदी नहीं है? ऑप्शन ए है यमुना, ऑप्शन बी है मारकंडा, ऑप्शन सी है घग्गर, ऑप्शन डी है सतलुज। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा, आपको पता है कि यमुना, मारकंडा और आपकी घग्गर ये तीनों नदियाँ जो हैं आपकी हरियाणा की है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, जो सतलुज नदी है आपकी वो हरियाणा की नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा में नई औद्योगिक नीति कब घोषित की गई? ऑप्शन ए है 2012 में, ऑप्शन बी है 2013 में, ऑप्शन सी है 2014 में, ऑप्शन डी है 2015 में। तो जो आपकी नई औद्योगिक नीति थी वो हरियाणा में 2015 में शुरू की गई थी। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा के मैदानी भाग में अधिकांशतः किस प्रकार की मिट्टी पाई जाती है? ऑप्शन ए है पीले भूरे रंग की उपजाऊ मिट्टी, ऑप्शन बी है पथरीली मिट्टी, ऑप्शन सी है रेतीली मिट्टी, ऑप्शन डी है बुलई जो है आपकी दोमट मिट्टी। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, जो पीले भूरे रंग की उपजाऊ मिट्टी होती है वो आपकी हरियाणा के मैदानी भाग में पाई जाती है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा का ऐसा कौन सा जिला है जिसका जिला मुख्य मुख्यालय नारनौल नगर में स्थित है? तो ऐसा आपका एक ही जिला है जिसका जो मुख्यालय है वो नारनौल में स्थित है, और वो ऑप्शन ए है हिसार, ऑप्शन बी है फरीदाबाद, ऑप्शन सी है महेंद्रगढ़ और ऑप्शन डी है करनाल। तो यहाँ पर जो है आपका नारनौल कौन सा हो जाएगा आपका महेंद्रगढ़, महेंद्रगढ़ होगा इसका option C right answer. Next question है, हरियाणा के राष्ट्रीय खिलाड़ी बलवंत सागवाल किस खेल से संबंधित है? ऑप्शन ए है बॉक्सिंग, ऑप्शन बी है कुश्ती, ऑप्शन सी है एथलेटिक्स, ऑप्शन डी है वॉलीबॉल। तो जो आपके बलवंत सागवाल जी हैं वो आपके वॉलीबॉल से संबंधित है, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा गलत कथन है? ऑप्शन ए है गुड़गांव जिले के सिकंदरपुर स्थान पर चीनी मिट्टी मिलती है। ऑप्शन बी है कंकड़ राज्य के सभी जिलों में थोड़ा बहुत मिलता है। ऑप्शन सी है स्लेट पत्थर अम्बाला जिले में प्राप्त होता है। ऑप्शन डी है गुड़गांव के बदरपुर क्षेत्र में क्वार्टर्स निकाला जाता है। यहाँ पर जो है आपका जो गलत कथन पूछा है वो क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी की स्लेट पत्थर जो है वो अम्बाला जिले से प्राप्त होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कांच बालू राज्य के किस जिले में पाया जाता है? ऑप्शन ए है गुड़गांव, ऑप्शन बी है महेंद्रगढ़, ऑप्शन सी है रोहतक, ऑप्शन डी है हिसार। तो यहाँ पर जो आपका कांच बालू है वो आपका गुड़गांव में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुरुक्षेत्र जिले के थानेसर नगर में कुक्कुट रोग जांच प्रयोगशाला कब स्थापित किया गया? ऑप्शन ए है 1980 टू 1981, ऑप्शन बी है 1984 टू 85, ऑप्शन सी है 1988 टू 1989 एंड ऑप्शन डी है 1995 टू 96। तो यहाँ पर जो है आपका वो स्थापित किया गया था 1988 1989 में। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रोहतक में दुर्गा भवन मंदिर का शिलान्यास देश के किस प्रधानमंत्री की पत्नी ने किया था? ऑप्शन ए है पंडित जवाहरलाल नेहरू, ऑप्शन बी है लाल बहादुर शास्त्री, ऑप्शन सी है इंदिरा गांधी, ऑप्शन डी है राजीव गांधी। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा लाल बहादुर शास्त्री। इनकी पत्नी ने किया था आपके दुर्गा भवन मंदिर का शिलान्यास, कहाँ पर? रोहतक में। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिर्फ ईंटों का अनूठा प्राचीन शिव मंदिर किस जगह स्थित है? ऑप्शन ए है सफिंदो, जो आपका जींद में पड़ता है। ऑप्शन बी है टिटोली, जो आपका रोहतक में पड़ता है। ऑप्शन सी है गोहाना, जो आपका सोनीपत में पड़ता है। और ऑप्शन डी है कलायत, जो आपका कैथल में पड़ता है। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन डी कलायत, जो कैथल है आपका, वहाँ पर ईंटों का अनूठा प्राचीन शिव मंदिर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा के किस भाग की अधिकांश सिंचाई वर्ष वर्षा से हो जाती है? ऑप्शन ए है मध्यवर्ती भाग, यहाँ पर वर्षा से हो जाती है। ऑप्शन बी है रेतीले भाग, ऑप्शन सी है उत्तर पूर्वी भाग और ऑप्शन डी है दक्षिण पूर्वी भाग। तो यहाँ पर राइट आंसर होगा आपके पास ऑप्शन सी, जो उत्तर पूर्वी भागों की सिंचाई है वो अधिकांश आपकी वर्षा से हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा में आर्य समाज की बागडोर किसने संभाली? ऑप्शन ए है लाला लाजपत राय ने, ऑप्शन बी है दीनदयाल शर्मा, यहाँ पर आएगा आपका लाला लाजपत राय, दीनदयाल शर्मा, ऑप्शन सी है गोकुलदास, ऑप्शन डी है मुरलीधर। तो वो आपकी किसने संभाली थी? लाला लाजपत राय ने। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अठारह सौ छियासी ईस्वी में अम्बाला में किसने कांग्रेस शाखा स्थापित की? ऑप्शन ए है लाला लाजपत राय, ऑप्शन बी है दीनदयाल शर्मा, ऑप्शन सी है गोकुलदास और ऑप्शन डी है लाला मुरलीधर। यहाँ पर राइट आंसर हो जाता है आपके पास option D Lala Muralidhar. Next question है, तरावड़ी के प्रथम युद्ध में निम्न में से कौन पराजित हुआ? ऑप्शन ए है पृथ्वीराज प्रथम था, पृथ्वीराज द्वितीय, पृथ्वीराज तृतीय या फिर मोहम्मद गोरी। तो जो आपका तरावड़ी का प्रथम युद्ध हुआ था उसमें आपका मोहम्मद गोरी पराजित हुआ था। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किन्हीं लोग प्यार से हरियाणा का कालिदास कहते हैं? ऑप्शन ए है पंडित नेकीराम, ऑप्शन बी है सुरेंद्र शर्मा, ऑप्शन सी है दीपचंद बहमन, ऑप्शन डी है चौरंगी नाथ। तो यहाँ पर आपका जो है हरियाणा का कालिदास कहा जाता है दीपचंद बहमन को। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शेख तैयब का गुंबद कहाँ स्थित है? ऑप्शन ए है करनाल में, ऑप्शन बी है कैथल में, ऑप्शन सी है पानीपत में, ऑप्शन डी है जींद में। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी कैथल में जो है शेख तैयब का गुंबद है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा में मध्यम श्रेणी का लौह अयस्क किस जिले में मिलता है? ऑप्शन ए है महेंद्रगढ़, ऑप्शन बी है हिसार, ऑप्शन सी है फतेहाबाद, ऑप्शन डी है अम्बाला। तो यहाँ पर लौह अयस्क अयस्क आपका कहाँ मिलता है? महेंद्रगढ़ में। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? ऑप्शन ए है हरियाणा के कुल कृषि क्षेत्रफल के 60 प्रतिशत भाग पर सिंचाई सुविधा उपलब्ध है।
ऑप्शन बी है पवन चक्की द्वारा रोहतक, गुड़गांव, करनाल, भिवानी आदि जिलों की सिंचाई की जाती है। ऑप्शन सी है राज्य के कुल सिंचाई क्षेत्र की 45% सिंचाई नलकूपों द्वारा होती है। ऑप्शन डी है जुई नहर योजना से भिवानी जिले के ऊंचे क्षेत्रों की सिंचाई की जाती है। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी, जो कि आपका गलत है कि कथन सही नहीं पूछा है कि पवन चक्की द्वारा रोहतक, गुड़गांव, करनाल, भिवानी आदि जिलों की सिंचाई की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऐतिहासिक नगर रानिया किस जिले में है? ऑप्शन ए है हिसार, ऑप्शन बी है पंचकुला, ऑप्शन सी है सिरसा और ऑप्शन डी है भिवानी। तो यहाँ पर आपका जो ऐतिहासिक नगर रानिया है वो आपका सिरसा में पड़ता है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोक संपर्क विभाग कौन सी पत्रिका प्रकाशित करता है? <clears throat> ऑप्शन ए है यहाँ पर है आपका लोक हरियाणा संदेश, ऑप्शन बी है हरिगंधा, ऑप्शन सी है हरियाणा खेती, ऑप्शन डी है हरियाणा संवाद। तो यहाँ पर जो आपका लोक संपर्क विभाग है वो आपका हरियाणा संवाद पत्रिका प्रकाशित करता है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बुनकरों का शहर किसके रूप में हरियाणा का कौन सा शहर जो है विख्यात है? ऑप्शन ए है अम्बाला, ऑप्शन बी है पानीपत, ऑप्शन सी है करनाल और ऑप्शन डी है महेंद्रगढ़। तो जो आपका पानीपत पड़ता है उसको बुनकरों का शहर आपका कहा जाता है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। करनाल को आपका कहा जाता है चावल का कटोरा, चावल का कटोरा या धान का कटोरा भी इसको कहा जाता है। और जो महेंद्रगढ़ है आपका, इसको कहा जाता है आपका खनिजों की खान, खनिजों की खान। और जो आपके पास अम्बाला है इसमें, इसमें आपके सबसे अधिक जो है आम जो है पाए जाते हैं और सबसे ज़्यादा वर्षा जो है आपकी वो इसी ज़िले में होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रसिद्ध रचना बीजक के रचनाकार कौन है? ऑप्शन ए है संत गरीबदास, ऑप्शन बी है संत निश्चलदास, ऑप्शन सी है संत लालदास, ऑप्शन डी है संत आत्माराम। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए, जो संत गरीबदास है वो बीजक के रचनाकार हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा कृषि विश्वविद्यालय की मुख्य पत्रिका कौन सी है? ऑप्शन ए है हरियाणा संवाद, ऑप्शन बी है हरियाणा खेती, ऑप्शन सी है हरिभूमि, ऑप्शन डी है हरियाणा किसान। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या हो जाता है? ऑप्शन बी, हरियाणा खेती जो है आपकी विश्व हरियाणा कृषि विश्वविद्यालय की मुख्य पत्रिका है हरियाणा खेती।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसान पूर्व सेनाध्यक्ष जनरल दलबीर सिंह सुहाग किस जिले के हैं? ऑप्शन ए है झज्जर, ऑप्शन बी है करनाल, ऑप्शन सी है गुड़गांव, ऑप्शन डी है रेवाड़ी। तो यहाँ पर जो आपके किसान पूर्व सेनाध्यक्ष जनरल दलबीर जी जो हैं आपके, वो किससे बिलोंग करते हैं, कौन से ज़िले से? झज्जर से। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रसिद्ध फिल्मी नायक सु, सुनील दत्त का संबंध हरियाणा के किस जिले से रहा है? ऑप्शन ए है करनाल, ऑप्शन बी है जींद, ऑप्शन सी है पंचकुला, ऑप्शन डी है यमुनानगर। तो यहाँ पर जो है आपका राइट आंसर क्या हो जाता है? यमुनानगर। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रोहतक जिले के दुबलधन माजरा नामक स्थान पर फाल्गुन सुदी द्वादशी फरवरी मार्च को कौन सा मेला लगता है? मेला माता, ऑप्शन बी है मेला देवी, ऑप्शन सी है मेला श्यामजी, ऑप्शन डी है मेला बाबा बूढ़ा। तो यहाँ पर जो राइट आंसर होगा आपके पास ऑप्शन सी होगा, मेला श्यामजी का जो है मेला वहाँ पर लगता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा खिलाड़ी हरियाणा से संबंधित नहीं है? ऑप्शन ए है अभिनव बिंद्रा, ऑप्शन बी है सु, सुशील कुमार, ऑप्शन सी है कपिल देव, ऑप्शन डी है विजेंद्र सिंह। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या हो जाता है? ऑप्शन ए, जो अभिनव बिंद्रा है वो आपकी हरियाणा से संबंधित नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, हरियाणा के बा, जो बागर क्षेत्र में होली के मौसम में निम्नलिखित में से कौन सा नृत्य किया जाता है? ऑप्शन ए है डमरू नृत्य, ऑप्शन बी है मंजीरा नृत्य, ऑप्शन सी है घोड़ा नृत्य, ऑप्शन डी है लूर नृत्य। तो यहाँ पर आपका कौन सा नृत्य किया जाता है? वो लूर नृत्य। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। कहाँ पर? होली के अवसर पर कौन सा होता है आपका? लूर नृत्य। और शादी के अवसर पर होता है आपका घोड़ा नृत्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत को अब तक वर्ष उन्नीस सौ तिरासी का एकमात्र विश्व कप दिलाने वाले क्रिकेटर कप्तान का नाम क्या है? ऑप्शन ए है कपिल देव, ऑप्शन बी है नवाब पटौदी, ऑप्शन सी है विजय यादव, ऑप्शन डी है अजय जडेजा। तो यहाँ पर कौन से हैं आपके वो? ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा, कपिल देव हैं आपके। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा में मुख्य रूप से कितनी झीलें हैं? ऑप्शन ए है छः, ऑप्शन बी है पाँच, ऑप्शन सी है बारह, ऑप्शन डी है दस। तो यहाँ पर जो है आपकी हरियाणा में मुख्य रूप से आपकी पांच झीलें हैं। और आपकी पांच झीलें वो आपकी कौन कौन सी हैं? एक आपकी दमदमा झील है जो आपकी गुड़गांव में पड़ती है, फिर आपकी खलीलपुर झील है जो वो भी आपकी गुड़गांव में पड़ती है, कोटला झील आपकी गुरुग्राम में है, और सुल्तानपुर झील फर्रुखनगर में है, और बड़खल झील जो आपकी सबसे ज़्यादा बार पूछी जाती है फरीदाबाद, ये आपकी दमदमा पूछी जाती है सबसे ज़्यादा, या फिर बड़खल, या पूछ लिया जाता है कि मुख्य रूप से कितनी झीलें हैं प्रमुख रूप से, तो प्रमुख रूप से आपकी जो है वो पांच झीलें पड़ती हैं।
Damdama, Khalilpur, Kotla, Sultanpur and Badkhal. Next question है, पूर्वी हरियाणा और उत्तर प्रदेश की सीमा पर निम्न में से कौन सी नदी बहती है? ऑप्शन ए है गंगा, ऑप्शन बी है सरस्वती, ऑप्शन सी है घग्गर, ऑप्शन डी है यमुना। तो यहाँ पर आपकी कौन सी नदी बहती है? यमुना नदी आपकी बहती है। ऑप्शन डी जो है इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास, सेवा जो है आपकी सेना होती है, सेना की पश्चिमी कमान का मुख्यालय कहाँ जो है, सेना की पश्चिमी कमान का मुख्यालय स्थित है? ऑप्शन ए है अम्बाला, ऑप्शन बी है नीलोखेड़ी, ऑप्शन सी है चंडी मंदिर, ऑप्शन डी है कालका। तो जो चंडी मंदिर है आपका, वहाँ पर सेना की पश्चिमी कमान का मुख्यालय स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी मुलाना के समीप मारकंडा नदी में मिलती है? ऑप्शन ए है साहिबी, ऑप्शन बी है टांगड़ी, ऑप्शन सी है कृष्णावती, ऑप्शन डी है दोहान। तो यहाँ पर जो आपकी पड़ती है वो पड़ती है आपकी टांगड़ी। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। मुलाना के समीप जो मारकंडा नदी में मिलती है वो मिलती है आपकी टांगड़ी नदी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य के भिवानी जिले में सघन पशु विकास योजना परियोजना कब आरंभ की गई? वर्ष उन्नीस सौ छियासठ, ऑप्शन बी है वर्ष 1970, ऑप्शन सी है वर्ष उन्नीस सौ बहत्तर, ऑप्शन डी है वर्ष 1978। तो यहाँ पर आपकी कब शुरू की गई थी? ऑप्शन सी उन्नीस सौ बहत्तर में आपकी शुरू की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा पंचायती राज अधिनियम कब लागू किया गया? ऑप्शन ए है बाईस मई उन्नीस सौ तिरानवे, ऑप्शन बी है बाईस अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे, ऑप्शन सी है बाईस मई उन्नीस सौ चौरानवे, ऑप्शन डी है बाईस अगस्त उन्नीस सौ चौरानवे। तो यहाँ पर आपका कब उसको अधिनियम है वो लागू किया गया था? बाईस मई उन्नीस सौ चौरानवे में। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फतेहाबाद की स्थापना किसने की? ऑप्शन ए है फिरोज तुगलक ने, ऑप्शन बी है हुमायूं, ऑप्शन सी है अकबर, ऑप्शन डी है बहादुर शाह। तो यहाँ पर जो आपका फतेहाबाद है वो आपका फैसे फतेहाबाद पड़ता है और फैसी आपका फिरोज तुगलक। तो फिरोज तुगलक ने आपकी फतेहाबाद की स्थापना की थी। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। एक इसने हिसार की भी स्थापना की थी यहाँ पर, एक तो की थी फिरोज तुगलक ने फतेहाबाद की और दूसरी हिसार की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कैथल का प्राचीन नाम क्या था? ऑप्शन ए है कलायत, ऑप्शन बी है कपिलस्थल, ऑप्शन सी है कालसल, ऑप्शन डी है आपका इनमें से कोई नहीं। तो जो कैथल का प्राचीन नाम था आपका उसको कहा जाता था आपके कपिलस्थल। ऑप्शन बी जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।